ओम नमः शिवाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। दोस्तों, सावन सोमवार का व्रत तो हर कोई रखता है, चाहे वो सुहागिन महिलाएं हो या कुंवारी लड़कियां। लेकिन यह मन में सवाल उठता है कि नमक खाएं या फलाहार रहें। खाने की चीज़ों को लेकर मन में असमंजस रहता है कि क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। कहीं ऐसी चीज़ें तो ना खा ले जिससे व्रत खंडित हो जाए। तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि सावन सोमवार का व्रत अगर आप रख रहे हैं तो सावन सोमवार के व्रत में क्या खाएं क्या नहीं खाएं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि सावन के महीने में पड़ने वाले व्रत एवं त्योहार में सिर्फ मीठा ही खाया जाता है, लेकिन आजकल के ज़माने में सिर्फ मीठा खा के व्रत करना संभव नहीं है। तो ऐसे में बहुत से लोग नमक नहीं खाते हैं इस व्रत में। अगर आप नमक के बिना नहीं रह सकती हैं तो आप इस व्रत में सेंधा नमक, जिसे फलाहारी नमक के नाम से जाना जाता है, वो उसका उपयोग खाने की चीज़ों में कर सकती हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आपको फलाहार रहना है तो फलाहार ही रहे, लेकिन हाँ, इस दिन आपको अन्न का सेवन नहीं करना है। कुछ लोग संध्या समय में सिर्फ एक बार फलाहार करते हैं तो कुछ लोग पूरे दिन भर फलाहार करते हैं। तो आपको बता दें कि तीसरे प्रहर की पूजा के बाद ही आप एक समय फलाहार करें या सेंधा नमक का बनाया हुआ व्यंजन का सेवन। आप अपनी सुविधा या सेहत को ध्यान में रखते हुए व्रत रखें तो अच्छा होगा। व्रत रखने में कठिनाई होती है तो आप सुबह ही स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें, पूजा संपन्न करें, चाहे तो घर में या मंदिर में जाकर। उसके बाद आप कुछ खाएं पिए तो बेहतर होगा। लेकिन सर्वप्रथम आपको सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर शिवलिंग की या शिव जी की पूजा अवश्य करनी है। व्रत में आप चाय, मखाना, मूंगफली या कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकती हैं। आप फ्राई करते समय उसमें सेंधा नमक या शुद्ध घी का इस्तेमाल करें। फलाहारी चिप्स भी आप खा सकती हैं। साथ ही आप व्रत में सिंघाड़े के आटे का हलवा, कुट्टू के आटे की पूरी या डोसा भी बनाकर खा सकती हैं, लेकिन हाँ, सब कुछ शुद्ध घी में ही बनाना होगा। साबूदाने का खीर या साबूदाने के बड़े बनाकर खा सकती हैं। समा के चावल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन हाँ, आपको फ्राई करते समय घी का ही इस्तेमाल करना है। मसाले का इस्तेमाल करना चाहे तो जीरा, सेंधा नमक, काली मिर्च, छोटी इलायची, जायफल, लौंग, अनारदाना, अदरक, हरी मिर्च और हरे धनिया का इस्तेमाल कर सकती हैं। सब्जियों की बात करें तो आप व्रत में आलू की रेसिपी ट्राई करें, जीरा आलू, दही आलू इस्तेमाल कर सकती हैं। आलू टिक्की भी बना सकती हैं। इसके अलावा लौकी की खीर भी आप खा सकती हैं मीठे में। फल में आप मौसमी फल खा सकती हैं, लेकिन हाँ, एक फल है जो आपको नहीं खाना है, नाशपाती भूल कर भी आपको सावन सोमवार के व्रत में नहीं खाना है। गेहूं, चावल, मैदा, बेसन, सूजी, कॉर्न, आइसक्रीम, हींग, मेथी दाना, गरम मसाला, धनिया पाउडर, इन चीज़ों के इस्तेमाल से बचें सावन सोमवार के व्रत में। घर का कोई भी सदस्य मांस मदिरा का सेवन ना करें। घर में इस दिन, घर में सावन सोमवार व्रत वाले दिन प्याज लहसुन वाला खाना भी नहीं बनाना है। ऐसे तो पूरे सावन के महीने में लहसुन, प्याज, मांस मदिरा का सेवन नहीं करना होता है। बात आती है दूध पीने की कि सावन सोमवार के व्रत वाले दिन दूध पी सकते हैं कि नहीं, तो आप कच्चा दूध नहीं पी सकती हैं। हाँ, दूध को उबाल कर चाय बनाकर उसका इस्तेमाल कर सकती हैं। कच्चा दूध चूँकि शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है, इसलिए सावन सोमवार व्रत वाले दिन कच्चा दूध का सेवन निषेध है। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बावजूद अगर सावन सोमवार के व्रत में खाने वाली चीज़ों को लेकर कोई मन में सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकती हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी।